नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मिशन ज्ञान के यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं बालक बालिकाओं? I hope हमेशा की तरह एकदम बढ़िया होंगे, मजे में होंगे और झकास होंगे। तो बच्चों सभी को सबसे पहले good afternoon. Goswami Bhaskar ji, Bhumika Sen good afternoon, good afternoon. Lokesh Meena good afternoon, सभी को वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? I hope एकदम बढ़िया होंगे, मजे में होंगे और झकास होंगे। बीच में दो तीन राम गुड आफ्टरनून, सभी को वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। कुछ क्लासेस का गैप आ गया था, तीन चार दिन में नहीं आ पाया था, कोई फैमिली इशू था। और वापस से अपन उसी एनर्जी के साथ वापस चलेंगे और अपना रेशो जो चल रहा था आज उसको खत्म करेंगे। कल अपन समानुपात पढ़ेंगे, प्रपोर्शन पढ़ेंगे। तो एक बार जल्दी से सारे के सारे आ जाइए। बेहतरीन क्वेश्चन अपन ने इससे पहले किए थे, लास्ट की दो क्लास में बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस किए थे। आज भी उसी सीरीज को अपन स्टार्ट करेंगे, वही क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे। और बताओ साहब कैसा लग रहा है सबको? चलो साहब शुरुआत करें। चलिए साहब शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का आपकी स्क्रीन पर देखो आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने बोला कि भैया, और ये बेहतरीन क्वेश्चन है, मतलब लल्लन टॉप में से एक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि C1, C2, C3, C4 और C5 पांच कंपनियां हैं। Good afternoon Lokesh Meena, good afternoon Ajay Singh, good afternoon, सभी को very very good afternoon. C1, C2, C3, C4 और C5 पांच कंपनियां हैं। आपको बोल रखा है C1, C2 और C3 द्वारा प्राप्त लाभ का अनुपात nine ratio ten ratio eight है, जबकि C2, C4 और C5 द्वारा प्राप्त लाभ का अनुपात eighteen ratio nineteen ratio twenty। यदि C5 और C1 द्वारा प्राप्त लाभ का अंतर 19 लाख है तो सभी कंपनी द्वारा प्राप्त कुल लाभ क्या होगा? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है प्यारे बालक बालिकाओं, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। बताओ क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, जल्दी जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। प्रिंस कुमावत गुड आफ्टरनून, सभी को गुड आफ्टरनून। और लोकेश जी आप कई दिनों बाद आए हैं ना, very very good afternoon Prince Kumawat ji. Ram Dakar ji good afternoon, Ajay Singh good afternoon, Lokesh Meena good afternoon, Ajay Singh ji good afternoon, Naveen ji good afternoon, Bhaskar ji good afternoon, Bhumika Sen good afternoon. चलिए साहब आ जाओ अब जल्दी से क्वेश्चन का आंसर दो। आपका क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ऑप्शन आया बी 4.35। देखते हैं साहब सही है गलत। प्रिंस कुमार जी का आंसर आया बी। बाकी लोग भी कमेंट करके बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। बेहद अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ने आपको बोला है कि भैया C1, C2, C3, C4 और C5 पांच कंपनियां हैं और C1, C2, C3 द्वारा प्राप्त जो उनको प्रॉफिट हो रहा है उसका रेशियो 9, 10, 8 है, जबकि C2, C4 और C5 जो उनके पास रेशियो मिल रहा है वो कितना प्रॉफिट का 18, 19, 20 है। C5 और C1 द्वारा जो प्रिंस कुमार जी का बी आंसर, चलिए C5 C1 द्वारा प्राप्त लाभ लाभ है। सर कॉलेज के एग्जाम चल रहे हैं, अच्छा कोई बात नहीं, बहुत ही कोई दिक्कत नहीं, all the best for your exam. आप इसको अगर एग्जाम चल रहे हैं आपके तो अपन बाद में देख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे पहले एग्जाम दीजिए।
सी वन सी थ्री लाभ का अंतर नाइनटीन, ठीक है नाइनटीन लाख है, तो आपसे पूछ रहा है सभी कंपनियों द्वारा प्राप्त कुल लाभ ज्ञात कीजिए। बताओ साहब। नवीन कुमार जी का आंसर आया बी। लोकेश मीना जी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आपके एग्जाम सारे अच्छे जाएं। चलो देखते हैं क्वेश्चन को। देखो पांच कंपनी है, C one, C two, C three और ये आपका सी वन हो गया, ये आपका सी टू हो गया और ये आपका सी थ्री हो गया। इनका जो रेशो दे रखा है कितना दे रखा है आप बोलोगे सर नाइन, टेन और एट, ठीक है, यहाँ तक आप बोलोगे एकदम ठीक बात है। फिर आपको बोल रखा है भैया C two, C two, C four और सी फाइव, इनका जो रेशो दे रखा है कितना दे रखा है आप बोलोगे सर एटीन रेशो नाइनटीन रेशो ट्वेंटी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। लोकेश मीना जी का 4.38। चलिए साहब देखते हैं। अब देखो एक चीज समझना है इस क्वेश्चन को करने के लिए, यहाँ पर एक आपको नाम ऐसा मिल रहा है जो भैया दो बार आ रहा है। देखो वो कौन सा नाम है, और मैंने आपको बार बार बोला है कभी भी इस तरह का नाम आ जाए जो आपको दो बार दिखे, हमें उसको क्या करना है, उसके रेशो को इक्वल करना है। यहाँ देखो कौन नाम आ रहा है, यहाँ पे सी टू, यहाँ भी सी टू, लेकिन यहाँ रेशो कितना है टेन, यहाँ रेशो कितना है एटीन, यानी आपका रेशो अलग अलग है। तो पहला काम हमारी जिंदगी का पहला मकसद है कि हमें इन दोनों रेशो को क्या करना है, इक्वल करना है। कैसे इक्वल करोगे? देखो इधर मैं अगर इधर नाइन से मल्टीप्लाई कर दूं तो कितना हो जाएगा नाइनटी, इधर फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं कितना हो जाएगा, आप बोलोगे सर नाइनटी। तो हम क्या कर सकते हैं प्यारे बालक बालिकाओं, इस पूरे को किससे मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से, और इस पूरे को किससे मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से। हाँ या ना? आप बोलोगे सर बिल्कुल अपन कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं अपन। बताओ कोई दिक्कत किसी को? आप बोलोगे सर कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहाँ पे कितना हो गया सी वन, अब मैं सारा लिख देता हूँ C one, C two, C three, C four, C five. Question बहुत ही अच्छा था लेकिन पकड़ में आना चाहिए, क्वेश्चन की भावनाएं समझो। देखो इधर नाइन नाइन कितना हो गया एट्टी वन, ठीक है, इधर कितना हो गया नाइनटी, ठीक है, इधर कितना हो गया आप बोलोगे सर नाइन एट जा कितना हो गया सेवेंटी टू हो गया क्या। अब देखो हमें क्या देखना था कि भैया इधर सी टू कितना होना चाहिए, इधर नाइनटी तो इधर भी नाइनटी होना चाहिए, फाइव इंटू एटीन नाइनटीन हो गया, एकदम सही बात है। इधर कितना हो गया सी फोर, आप बोलोगे सर नाइन्टी फाइव हो गया, कितना हो गया प्यारे बालक बालिकाओं, इधर हो गया नाइन्टी फाइव हो गया, कितना हो गया नाइन्टी फाइव, ठीक है। इधर कितना हो गया आप बोलोगे सर इधर हंड्रेड हो गया। अब हमने सारे निकाल लिए क्या, देखो हमने सारे निकाल लिए C one, C two, C three, C four, C five, सारे हो गए क्या, आप बोलोगे सर सारे रेशो आ गए। और जो हमारा जो काम था, मेन काम हमारा मेन मकसद था सी टू का रेशो इक्वल करना, यहाँ भी नाइनटी और यहाँ भी नाइनटी, और उसको इक्वल करते ही उसको इक्वल करते ही बहुत ही प्यारी सी फॉर्म सेट हो गई कि C one, C two, C three, C four, C five इनका रेशो आ गया eighty one, ninety, seventy two, ninety five और हंड्रेड। अब क्वेश्चन ने क्या बोला कि भैया सी फाइव और सी वन, सी फाइव और सी वन इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, नाइनटीन लैक्स है। देखो हमारे अकॉर्डिंग कितना डिफरेंस है आप बोलोगे सर नाइनटीन यूनिट का है, और इसी की वैल्यू कितनी दे रखी है नाइनटीन लैक्स दे रखी है। तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई आप लोग सर, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई वन लाख आ गई, ठीक है, वन लाख अब वन यूनिट की वैल्यू आ गई। क्लियर है। अब आपसे क्वेश्चन ने पूछा सभी कंपनियों द्वारा कुल लाभ ज्ञात करो। तो देखो सभी कंपनियों ने इतना इतने यूनिट लाभ कमाया, इन सबको ऐड करो 81, 90, 72, 95, 100, ये कितना आ गया आप बोलोगे सर इक्यासी, नब्बे, बहत्तर, पचानवे, सौ। ये भाई साहब ये आ गया आपके आठ, इधर आ गया चार सौ अड़तीस, कितना आ गया चार सौ अड़तीस, यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, वन लाख आ गई। तो कितने कितने रुपए का लाभ हुआ, फोर थर्टी एट रुपीज लाख का, चार सौ अड़तीस लाख का लाभ हुआ। लेकिन ये ऑप्शन दे रखे हैं किसमें दे रखे हैं, करोड़ में दे रखे हैं, तो कितना आ जाएगा आप लोगों के साथ चार पॉइंट अड़तीस करोड़ आ जाएगा। क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी एकदम सही आंसर है सभी का। लोकेश मीना जी, गोस्वामी भास्कर जी एकदम सही है आपका आंसर 4.38 करोड़, बहुत ही बढ़िया। नवीन कुमार जी थोड़ी सी अपने मिस्टेक की थी, I hope आपके क्लियर हो गई होगी। कोई डाउट किसी को? बढ़िया क्वेश्चन था, अच्छी लैंग्वेज थी और क्वेश्चन बहुत ही दमदार था। क्लियर कहानी हाँ या ना? थम्स अप कर दो अगर समझ में आ गया सभी के। प्यारे बालक बालिकाओं थम्स अप कर दो अगर ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया। लोकेश नवीन कुमार जी का आंसर आया ए, एकदम सही है, क्लियर है। थम्स अप कर दीजिए, अगर वापस पूछना है तो वापस पूछ सकते हैं, अगर नहीं पूछना तो आगे बढ़ेंगे। आगे कैसे बढ़ेंगे जब आप थम्स अप करोगे, बताइए साहब। थम्स अप कर दिए। प्रिंस कुमार सर मेरा एग्जाम खत्म नहीं हुई, नाइन नौ क्लास दो बजे डेट है, क्या बोल रहे हो आप सर? मेरा एग्जाम खत्म नहीं हुई, नौ क्लास अट्ठाईस डेट है। धानु, चलो सभी का, रानू धाकड़ ठीक है। ये अब मेरे को समझ में आया प्रिंस कुमार जी आपने जो बोला सर मेरा एग्जाम खत्म नहीं हुई, नौ क्लास नाइन ट्वेंटी एट डेट है, कोई बात नहीं, आप एक वापस कर दीजिए। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन बढ़िया सा, ये लो साहब एक और क्वेश्चन आ गया आपके सामने। क्वेश्चन ने आपको बोला है और इस क्वेश्चन को जो सही करेगा उसको क्या मिलेगी, डेयरी मिल्क मिलेगी बढ़िया सी, लेकिन सबसे जल्दी सही करेगा नवीन कुमार जी। ओके चलो, एक वर्ष पहले ए और बी का आय का अनुपात थ्री रेशो फाइव था, उनके पिछले वर्ष के आय और वर्तमान आय का अनुपात टू रेशो थ्री और फोर रेशो फाइव है। यदि उनकी कुल वर्तमान आय चार हजार तीन सौ रुपए तो बी की वर्तमान आय क्या है? बढ़िया क्वेश्चन है, एकदम लल्लन टॉप, एकदम ताजा तरीन क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन शायद अभी तक आपने देखा नहीं होगा। फटाफट से कमेंट करो, आंसर दो। लोकेश जी, नवीन जी, गोस्वामी भास्कर, प्रिंस, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। बेहद आसान सा क्वेश्चन, लेकिन कंसेप्ट आपको पकड़ में आएगा तब आसान है। बताओ साहब क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, कमेंट करके बताइए। सही गलत कोई दिक्कत नहीं, बस आपका आंसर आना चाहिए, लेकिन तुक्का मत मारना। भूमिका सेन, चलिए बहुत ही बढ़िया, क्लियर हो गया सबको। अब आप इस क्वेश्चन का आंसर देके बताइए जल्दी से क्या आंसर आएगा कि एक वर्ष पहले ए और बी की जो इनकम का रेशियो था वो थ्री रेशियो फाइव था, और आपको बोल रखा है पिछले वर्ष यानी इससे पहले वाला, आज से पहले वाले जो साल और जो आपकी प्रेजेंट इनकम है उनका रेशियो दे रखा है टू रेशियो थ्री और फोर रेशियो फाइव। आपको पूछा भैया अगर उसकी प्रेजेंट में जो इसकी इनकम है वो कितनी है, चार हजार तीन सौ रुपए, तो आपसे पूछा है बी की प्रेजेंट इनकम क्या है, दोनों की मिला के इनकम कितनी है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड। बहुत ही कम रुपए कमा रहे हैं because इन्होंने पढ़ाई नहीं करी अच्छे से।
अपने को इसके पीछे एक जीरो या डबल जीरो और लगानी है तो अपने को पढ़ना पड़ेगा। पढ़ने के लिए कहाँ जाना है? मिशन ज्ञान पर आना है, कहीं जाना ही नहीं है। रूम में बैठो आराम से, गर्मी के अंदर जाओगे काले पड़ जाओगे, हैं। हाँ बैठो आराम से घर पर, मोबाइल लो, डेली आपकी क्लासेस होती हैं। कुछ दिन का गैप था लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अपन रेगुलर रहेंगे अब। सी, प्रिंस कुमार जी का आंसर आया सी। देखते हैं साहब, बारह सौ रुपये। एक तो तुक्के नहीं मारने अपने को बिल्कुल भी, तुक्के बिल्कुल मत मारना। तुक्का थोड़ी मैं आपको बार बार समझाता हूँ कि अगर आप एग्जाम में किसी क्वेश्चन को आपको मालूम है कि भाई साहब ए और बी में से ए मैं करे आता हूँ, तो आपका 110% वो क्वेश्चन अगर आप करके आए हो तो गलत होगा। और आपने मन में सोचा कि भैया ए या सी, और आपने सोचा यार सी हो सकता है आंसर, भूमिका सेन जी का आंसर आ रहा है सी, लेकिन आप उसको एग्जाम में नहीं करके आए, छोड़े आए, सोचा बस दिमाग में, तो वो 100% सही होगा। यानी आप करके आओगे, तुक्का लगा के आओगे तो गलत, और अगर छोड़ के आओगे तो सही हो जाता है। ये तुक्का थ्योरी होती है। चलो देखते हैं। देखो एक चीज समझना, अब इस क्वेश्चन को करने से पहले लोकेश जी आंसर नहीं आया आपका, भास्कर जी आपका आंसर भी नहीं आया, आपके आंसर का मुझे इंतजार रहता है इन लोगों के, क्योंकि आप नवीन जी, आप लोग आंसर दीजिए फटाफट से, दानू धाकड़, अजय, फटाफट से आंसर दीजिए। भूमिका सेन जी का आंसर आया सी, देखते हैं साहब सही है गलत, बताओ साहब। बाकी लोग भी कमेंट करके बताइए आंसर क्या आएगा। बेहद अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ताजा तरीन अभी फ्राई किया है इस क्वेश्चन को, अभी अभी पकाया है। बताओ क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। देखो आपको इस क्वेश्चन को करने के लिए कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए, अगर आपको वो चीजें नहीं पता तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते, बहुत टाइम लग जाएगा आपको। अब एक चीज समझना, ये जो इनकम है कौन सी है, ये जो इनकम है प्यारे बालक बालिकाओं, ये जो इनकम है ये क्या दे रखा है आपको, इनका ए और बी है, ये ए और बी, ठीक है। इनकी जो इनकम है तो कितनी दे रखी है, थ्री रेशो फाइव के रेशो में, ठीक है, एक वर्ष पहले की। सर एससी सीजीएल एग्जाम का नया बैच कब से स्टार्ट हो रहा है? बहुत ही जल्दी होगा स्टार्ट, आप लोग पहले एग्जाम अपना फिनिश करो। सर क्लास नाइन एग्जाम इंग्लिश का है, अच्छा को, कोई इशू नहीं, कोई इशू नहीं। एसएससी सीजीएल का बहुत ही जल्दी बैच लेके आएंगे, लेकिन उसके लिए पहले आप एग्जाम तो क्लियर करो, अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करो, फिर अपन एसएससी सीएल का सीजीएल का बैच लेके आएंगे बहुत ही जल्दी। अपने को कहीं जाना नहीं है, कहीं नहीं जाना। और शाम को अगर आपको एसएससी से रिलेटेड अगर आपको देखना है तो अपन छह से सात क्लास लेते हैं, किसकी, एमटीएस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं। लोकेश जी आप उस क्लास को अटेंड करो, क्योंकि आपको ये तो पता लगेगा कि एसएससी का पैटर्न क्या आ रहा है, ठीक है। चलो ट्वेंटी एट डेट, कोई दिक्कत नहीं है, ट्वेंटी एट को आपको एग्जाम है। चलो बहुत ही बढ़िया, देखते हैं अब इस क्वेश्चन को देखना। इनकी जो इनकम का रेशियो कितना है, थ्री रेशियो फाइव है। पिछले वर्ष की इनकम और जो इस वर्ष की प्रेजेंट इनकम है उसका जो रेशियो दे रखा है वो कितना दे रखा है, आप बोलोगे इधर लिख रहा हूं मैं इसको टू रेशियो थ्री और इधर लिख रहा है फोर रेशियो फाइव। अब ध्यान से देखना एक बार, अब ये ध्यान से देखना, ये कौन सा दे रखा है आपको लोग बोलेगा, आप बोल रहे हो सर पिछले वर्ष की इनकम, पिछले वर्ष की इनकम और प्रेजेंट जो इनकम है उनका रेशो टू रेशो थ्री। अब ध्यान से देखना एक चीज बहुत प्यार से समझना, ये आपकी क्या है, पिछले वर्ष की इनकम है, ये क्या है आपकी वर्तमान यानी प्रेजेंट डे की इनकम है, यही है क्या? आप बोलोगे सर यही है। अगर मुझे इस टू से इस थ्री को जाना है, क्या करूंगा मैं, इस टू से मुझे थ्री पर जाना है, यानी जो एक साल पहले की इनकम थी उसको मुझे प्रेजेंट इनकम में चेंज करना है, तो मैं कैसे कर सकता हूं, इस टू को मुझे थ्री बनाना है तो मैं इसके अलावा कुछ और काम कर सकता हूं क्या? आप बोलोगे सर आपको यही काम करना पड़ेगा, यानी इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सेम चीज यहां देखो, मुझे इस फोर को फाइव बनाना है, क्या करना पड़ेगा, फाइव बाई फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई और कंडीशन नहीं है जब मैं इसको फाइव बना सकूं, है क्या? आप बोलोगे सर नहीं, यानी यहां से क्या चीज निकल के आई, ये आपकी क्या है, पिछले साल की इनकम है, पिछले साल की इनकम का रेशियो है। मुझे अगर प्रेजेंट इनकम में जाना है तो मैं कैसे गया, देखो मैंने क्या किया, थ्री बाई टू से इधर मल्टीप्लाई किया ए को, और बी को किससे किया, फाइव बाई फोर से। तो सेम चीज आपको यहाँ करनी है, यहाँ किससे मल्टीप्लाई करना है, आप बोलोगे सर यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई टू से, थ्री बाई टू से, और यहाँ किससे करेंगे, आप बोलोगे सर यहाँ करेंगे फाइव बाई फोर से। क्लियर कहानी, ये कंसेप्ट समझ गए क्या? अब देखो कट रहा है तो काटो, टू से कितनी बार, टू टाइम्स, इधर कितना हो गया, आप बोलोगे सर नाइन इंटू टू कितना हो गया एटीन, इधर कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। ये आपकी कौन सी इनकम आ गई, प्रेजेंट इनकम आ गई। प्रेजेंट इनकम ही हमें क्यों चाहिए थी कि भैया आपको जो कंपैरिजन करोगे वो प्रेजेंट इनकम से ही करोगे, क्वेश्चन में गिवन है। तो देखो हमारी कितनी आ गई, आप बोलोगे सर एटीन और ट्वेंटी फाइव कितना हो गया फोर्टी थ्री यूनिट, और इसी की वैल्यू कितनी दे रखी है फोर्टी थ्री हंड्रेड। बताओ वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर हंड्रेड। क्वेश्चन ने आपसे पूछा कि भैया बी की प्रेजेंट इनकम, बी की प्रेजेंट इनकम कितनी है ट्वेंटी फाइव यूनिट, और वन यूनिट की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो बी की इनकम कितनी आएगी प्यारे बालक बालिकाओं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, पच्चीस सौ रुपए कमाता है वो। क्लियर? वापस से देखना, बेहद बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाँ जी, आपको ऑल the best है प्रिंस जी, आपका एग्जाम बहुत अच्छे से जाए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, आपको पता होना चाहिए। देखो अगर मुझे यहाँ ध्यान रखना, यहाँ क्या है, पिछले वर्ष की इनकम का रेशो दे रखा है और आपको बोल रखा है पिछले वर्ष की इनकम, पिछले वर्ष की इनकम और जो प्रेजेंट इनकम है उनका रेशो कितना है, ए का टू रेशो थ्री है और बी का कितना है फोर रेशो फाइव है। अगर ये मुझे इस मनोज बिस्सू जी का आंसर आया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, बहुत ही बढ़िया। अगर मुझे इस दो को, ये आपकी एक साल पहले की इनकम है, मुझे तीन बनाना है, यानी तीन क्या है मेरी प्रेजेंट इनकम है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा भैया? सर क्लास टेंथ मैथ कब हो, होगी? प्रिंस जी होगी, वो भी अलग चल रहा है उसका, यहाँ पे तो एलडीसी अपने राजस्थान का चल रहा है, ये कंपटीशन एग्जाम का चल रहा है। आपको आप देखोगे जब आपको मिशन ज्ञान पर, तो आपको टेंथ क्लास की, इलेवेंथ की, ट्वेल्थ की जो आपकी एकेडमिक है उनकी आपको सारी क्लासेस मिलेंगी।
ठीक है। तो अब आपको क्या करना है प्यारे बालक बालिकाओं, आपके पास कोई और तरीका नहीं है। इस टू को अगर मुझे थ्री बनाना है तो मुझे थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। लोकेश मीना ए बहुत ही बढ़िया। सेम चीज, अगर मुझे इस फोर रेशो फाइव को, इस फोर को मुझे फाइव बनाना है, प्रेजेंट इनकम बनाना है, तो मुझे इस फाइव किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव बाई फोर से। तो मैंने वही चीज यहाँ कर दी। यहाँ कितना हो गया देखो, कट गया, इधर कितना हो गया एटीन ट्वेंटी फाइव, ये आपकी प्रेजेंट इनकम आ गई। टोटल यूनिट कितने आई मेरी फोर्टी थ्री, क्वेश्चन में कितनी फोर चार हजार तीन सौ, वन यूनिट की वैल्यू हंड्रेड। और क्वेश्चन ने आपसे पूछा बी की इनकम, बी की प्रेजेंट इनकम कितनी twenty five unit, twenty five into hundred किया पच्चीस सौ इज द राइट आंसर. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था और उससे भी बढ़िया था इसका अप्रोच। क्वेश्चन को जब अगर आप एक्स वाई और फलाना डिमका मान के करोगे आपको टाइम का पता लग जाएगा कि भैया अगर ये तरीका समझ में आ गया तो बहुत जल्दी, और नहीं आया तो भैया पेज भरेंगे आपके एक्स वाई मानोगे तो। क्लियर कहानी हाँ या ना बताओ, समझ में आ गया क्या सभी प्यारे बालक बालिकाओं के? कोई ऐसा जिसको कोई डाउट हो थम्स अप कर देना। गोस्वामी भास्कर जी का आंसर आया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, बहुत ही सही। बाकी लोग भी कमेंट करके बताओ अगर किसी को किसी प्रकार का कोई डाउट है तो पूछो एक बार, नहीं है तो थम्स अप कर दो। और मजा आया हो इस कंसेप्ट को पढ़ के कि भैया ये कंसेप्ट बहुत ही शानदार था तो एक बार तालियां बजा देना, है ना। चलो साहब बताओ क्या, थम्स अप करो तभी अपन आगे बढ़ेंगे। गोस्वामी भास्कर जी का थम्स अप आ गया, बहुत ही बढ़िया। बाकी लोग भी, लोकेश जी, मनोज जी, प्रिंस, नवीन, नवीन जी का आ गया, बहुत ही बढ़िया। बाकी लोग भी आ जाइए, कमेंट कर दीजिए, थम्स अप कर दीजिए, जिससे मुझे पता लगे कि जो मैंने आपको पढ़ाया है, जो मैंने अप्रोच आपको दी है। लोकेश, प्रिंस, प्रिंस जी मिशन ज्ञान ऐप डाउनलोड कर लो। बिल्कुल लोकेश जी देखो आपकी हेल्प कर रहे हैं कि प्रिंस जी अगर आपको टेंथ की, इलेवेंथ की, एकेडमिक्स की आपको कोई भी क्लासेस लेनी है तो आप मिशन ज्ञान ऐप को डाउनलोड करो, वहां पे आपको फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ तक की आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, चैप्टर वाइज क्लासेस मिलेंगी, तो कहीं कोई किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि लोकेश जी ने तो मिशन ज्ञान को पढ़कर ही एग्जाम दिया है, है ना। चलो साहब आगे बढ़े, सभी का थम्स अप आ गया है, आगे बढ़ते हैं। अब एक और क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को आप करोगे, मैं नहीं कराऊंगा इस क्वेश्चन को, है ना। चलो साहब सेम पैटर्न, अब दो, पहले दो लोग थे, अब तीन लोग हो गए, बस इतना सा फर्क आ गया है, दो से तीन हो गए अब, है ना। हम दो हमारा एक बढ़ गया। अब बताओ क्वेश्चन सेम टू सेम है, भूमिका सेन ओके। चलिए साहब क्वेश्चन है ए बी सी कि पिछले वर्ष की इनकम का जो रेशो है सर कर रहे हैं, बस वही कर लो। थ्री रेशो फोर रेशो फाइव है, उनकी पिछले वर्ष की इनकम का और प्रेजेंट इनकम का जो रेशो है वो कितना है, four ratio five, two ratio three, three ratio four. अब आपसे पूछ रहा है कि भैया यदि उनकी टोटल इनकम ninety eight thousand five hundred है, तो बी प्लस सी की प्रेजेंट इनकम क्या है। Ditto ditto same to same question है। अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कैसे करोगे, जो आपको मैंने बताया था, जल्दी से सॉल्व करो और आंसर दो इस क्वेश्चन का। बेहद अच्छा क्वेश्चन, और दो से तीन वाला अपन ने क्वेश्चन कर लिया, दो से चार वाला आ जाए, पांच वाला आ जाए, कितना भी आ जाए अपन उड़ा देंगे। अपने को कंसेप्ट पकड़ में आना चाहिए बस। क्वेश्चन की भावनाएं समझो, उनको पकड़ो और क्वेश्चन को सॉल्व करो, बस खत्म खेल है। इतना सा खेल है किसका भाई साहब, मैथ का। जिसने क्वेश्चन की भावनाएं समझ ली वो क्वेश्चन समझ गया, जिसका क्वेश्चन समझ में आ गया डेटा ही तो चेंज होना है, बस खत्म खेल। बताइए साहब, भूमिका जी, प्रिंस जी, लोकेश जी, नवीन जी, भास्कर जी, अजय जी, मनोज जी, फटाफट से आंसर दे दो इस क्वेश्चन का क्या आएगा। नवीन जी फटाफट से आंसर देते जाओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा अभी, because अपन क्या कर रहे हैं, अभी अपन ने नया नया एक नया पैटर्न पे बेस्ड क्वेश्चन सीखा है। मिशन, ये क्या मिशन कर लाए, मिशन कर ली, अच्छा डाउनलोड करने की बोल रहे हो क्या आप? प्ले स्टोर पे जाके मिशन ज्ञान ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। प्रिंस जी, आपका तो नाम ही प्रिंस है, है ना? प्रिंस का मतलब होता है राजकुमार। बताओ साहब आंसर दो जल्दी से। लोकेश, भास्कर, नवीन, जल्दी से कमेंट करो। अजय सिंह जी आंसर दो, क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का? कमेंट करके आंसर बताओ प्यारे बालक बालिकाओं, ऐसे काम नहीं चलेगा। मैंने आपको बहुत दस मिनट लिए मैंने आपको कंसेप्ट समझाने में। 45 के मनोज बिस्सू 45 के सी ऑप्शन देखते हैं साहब। मैंने 10 मिनट लिए और आपको वो कंसेप्ट समझाने में, तो मेरी भी आपसे अपेक्षा है, मेरी भी आपसे एक उम्मीद होती है कि भैया आप क्वेश्चंस को करके बताओगे। ट्राई तो करो, सही गलत वो आपके हाथ में नहीं है, लेकिन हमें ट्राई करना मस्ट है, जरूरी है। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। बताओ साहब क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का जल्दी से। मनोज जी का आंसर आया 45। अजय बिल्कुल, जिनेन्द्र सोनी सर को आपका प्रणाम बिल्कुल दिया जाएगा वाईफाई से। अब आप इस क्वेश्चन का आंसर करो लोकेश मीना जी, जिनेन्द्र सर को आपका प्रणाम पहुंचा दिया जाएगा। लोकेश मीना जी का आंसर आया सी 4500। भास्कर जी आप भी आंसर बताइए क्या आंसर आएगा। देखो मैं बार बार बोलता हूं, हमें आंसर नहीं करना, हमें पैटर्न को समझना है, उसकी भावनाएं समझनी है। गोस्वामी जी का आंसर आया छिहत्तर हजार। देखो पहला आंसर है जो एकदम सही आया है। ध्यान रखना, मैंने अभी आपको यही समझाया था। देखो यहाँ पे कौन कौन है, तीन, पहले दो लोग थे अब तीन हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। ए ये हो गया बी और ये हो गया सी। हमें इससे कोई फर्क नहीं है, इनका रेशो दे रखा है थ्री, फोर और फाइव, हमें कोई फर्क नहीं है, तीन हो, चार हो, छह हो, दस हो, लाख हो, हमें तो पैटर्न समझना है। देखो एक चीज समझना, यहाँ कितना है फोर बाई फाइव, क्या दे रखा है आपको, ये एक साल पहले की है और ये वर्तमान है। अगर मुझे चार को, सर आपकी क्लास आज ज्वाइन की सर समझ नहीं आया, देखो रीजन है प्रिंस जी, समझ में इसलिए नहीं आई आपके क्योंकि अपने ये आज सेवन पार्ट है, इसका सातवां पार्ट है। आप जब किसी भी चीज को बीच में से पढ़ोगे, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जब आप इसको बीच में से पढ़ोगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। आपको क्या करना है, आपको पहले के जो क्लासेस हो गई, परसेंटेज हो गई, रेशो की छह क्लास हो गई, उनको पहले देखो, फिर आपको आज वाली क्लास समझ में आएगी। मैथ्स कनेक्टिंग सब्जेक्ट है, आप चाहो कि भैया मैं एक महीने बाद कोई टॉपिक चल रहा है उसको मैं पकड़ लूं, उसको समझ में आ जाए, तो वो सर आपके ज़रूरी नहीं है कि वो समझ में आए, और मैं बोलूँगा 99.99% नहीं आएगा समझ में, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको सारी क्लासेस देखनी है, फिर आपके एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी चीजें। चलो अब देखो यहाँ पर, यहाँ कितना है फोर रेशो फाइव, मुझे इस चार को पांच बनाना है, कैसे कर सकता हूँ? आप बोलोगे sir four into five by four, तभी तो बनेगा। आप बोलोगे सर बिल्कुल, यानी एक ही बात हो गई, तो यहाँ मैंने क्या कर दिया फाइव बाई फोर कर दिया, मल्टीप्लाई, बन गया प्रेजेंट इनकम। अब यहाँ देखो दो से मुझे तीन बनाना है, क्या करूंगा? आप बोलोगे सर दो इंटू थ्री बाई टू, यही तो करूंगा, तो मैंने यहाँ क्या कर दिया two into three by two. Clear है क्या? आया ना? अरे भाई साहब यहाँ टू नहीं आएगा भाई, ध्यान रखो चीजों को, अपनी आंखें क्या रखो खुली रखो, अपनी आंखें क्या रखो खुली रखो। यहाँ कितना था आप बोलोगे सर यहाँ फाइव फोर था, ठीक है, यहाँ कितना था फोर था। अब देखो इधर मुझे इस टू को थ्री बनाना है, किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री बाई टू से, तो इसको भी किससे मल्टीप्लाई थ्री बाई टू से, ये लो बात खत्म। अब यहाँ देखो बहुत ही आसान से हो गया, इस थ्री को फोर बनाना है, किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? आप बोलोगे sir three into four by three करना पड़ेगा, यानी इसको भी किससे फोर बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, खेल खत्म हो गया। अब देखो यहाँ पे कुछ कट रहा है क्या? सर एग्जाम मेरा है, किस चीज का एग्जाम है आपका लोग प्रिंस जी? देखो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ कट रहा है तो काटो, नहीं कट रहा तो एलसीएम ले लो। चार दो और तीन का एलसीएम कितना आ जाएगा बारह, जो भी एलसीएम आएगा उसको हर एक फ्रैक्शन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री इंटू फाइव में डायरेक्ट लिख दूं इधर फिफ्टीन, आप बोलोगे सर लिख दो, इधर मैंने क्या कर दिया फिफ्टीन लिख दिया, कितना लिख दिया इधर मैंने fifteen by four into twelve. Twelve क्या किया मैंने, क्योंकि यहाँ पे एलसीएम आया, इधर कितना हो गया अब आप ट्वेल्व बाई टू इंटू ट्वेल्व, ठीक है। इधर कितना आ गया बोलोगे sir five into four twenty by three into twelve. ये ट्वेल्व क्या है प्यारे बालक बालिको, एलसीएम है। फोर से कितनी बार थ्री टाइम्स, टू से कितनी बार सिक्स टाइम्स, थ्री से कितनी बार फोर टाइम्स। यहाँ कितना आ गया आप बोलोगे सर फोर्टी फाइव, इधर कितना आ गया आप बोलोगे सर इधर आ गया सेवेंटी टू, इधर कितना आ गया आप बोलोगे सर एट्टी। क्लियर कहानी?
अब देखो सबको ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, आप बोलोगे सर 80 और 70 कितना हो गया 150, 150 और 4 40 कितना हो गया 190, 197 यूनिट। ये हमारा आया 197 यूनिट। और क्वेश्चन में इसकी वैल्यू कितनी गिवन है, आप बोलोगे सर 98500, 98500, यानी वन यूनिट की इसको काटेंगे कितनी बार, फाइव टाइम्स। वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 500। लेकिन आपसे क्वेश्चन ने क्या पूछा, B plus C, B plus C कितना कमा रहे हैं, आप बोलोगे सर इतना 70 एक सौ बावन, वन फिफ्टी टू को किससे मल्टीप्लाई कर दो, 500 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आंसर आ जाएगा आपका, आप बोलोगे सर आ जाएगा छिहत्तर हजार, option number B. Clear, Manoj Bichhu ji का आंसर आया छिहत्तर हजार। देखो आंसर अब आप सही कर रहे हो अच्छी बात है, गलत कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, घबराना नहीं है हमें। हम क्या कर रहे हैं, चीजें नई नई चीजें सीख रहे हैं, तो जरूर जरूरी थोड़ी ना कि हम जो सीखें वो एकदम हमें एक बार में ही समझ में आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, बस कोशिश करो। सर आज मेरे मैथ्स का एग्जाम था, अच्छा मैथ्स का एग्जाम था, आप अगर नाइन्थ क्लास में है तो नाइन्थ क्लास में और कंपटीशन की मैथ्स में तो बहुत डिफरेंस है प्रिंस जी। तो अभी वहाँ पर हर एक चीज़ आपको सिस्टमेटिक ढंग से चलना पड़ता है, यहाँ कैसे चलना पड़ता है, आपको बहुत ही ब्रॉड माइंडेड होना पड़ता है कंपटीशन के लिए, आपको चीज़ें बहुत जल्दी सॉल्व करनी पड़ेंगी। भूमिका सेन जी ओके, ये चीज़ें क्लियर हो गई क्या सबको, ये क्वेश्चन समझ में आ गया क्या सभी के? थम्स अप कर दो अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो। अगर वापस पूछना है तो वापस भी पूछ सकते हो। देखो मैंने क्या किया प्यारे बालक बालिकाओं, मैंने एक ही काम किया, जो आपकी इनकम थी थ्री फोर और फाइव थी, मैंने उसको क्या किया, मुझे अगर प्रेजेंट इनकम निकालनी है, इस चार को पांच बनाना है, तो मुझे इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव बाई फोर से। तो मैंने फाइव बाई फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, इधर थ्री बाई टू से कर दिया, इधर फोर बाई थ्री से कर दिया, तो मेरे पास क्या आ गया, प्रेजेंट इनकम का आ गया। अब यहाँ देखो एलसीएम लिया, फोर टू और थ्री का ट्वेल्व आया। जो भी एलसीएम आता है उसको हर एक फ्रैक्शन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। ये आपको मैंने पहले दिन सिखाया था, पहले दिन बोला था भैया जो मैं आपको फॉर्म्स बता रहा हूं उनमें से किसी ना किसी, सर ये 120 कहां पे 120, 120 तो मैंने लिखा नहीं, यहां मैंने 12 लिखा है। एलसीएम आया फोर टू और थ्री का जो नीचे वाला नंबर रहता है ना, उसका मैंने एलसीएम लिया, तो एलसीएम कितना आया 12 आया, उसको हर एक फ्रैक्शन के साथ मल्टीप्लाई किया है और मल्टीप्लाई करने पर इधर कितना आ गया देखो 15 इंटू थ्री फोर्टी फाइव, इधर 72, इधर कितना आ गया 80। लोकेश मीना जी बहुत ही सही आपका आंसर। और इन सब का मैंने ऐड किया, मेरे पास कितना है 197 यूनिट और क्वेश्चन में इसकी वैल्यू 98500, वन यूनिट की वैल्यू निकाली 500। लेकिन क्वेश्चन ने आपसे पूछा कि भैया बताओ कि बी और सी, तो बी और सी कितना हो गया 80 और 72 कितना हो गया 152, मल्टीप्लाई कर दिया 500 से, आंसर कितना आ गया 76,000। बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। अब मैं आपसे उम्मीद रखता हूं कि अगर आपको ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा।
सर मेरा मैथ्स एग्जाम गुड गई, बहुत ही बढ़िया, बधाई के पात्र हैं आप, आपको एक टॉफी मिलेगी प्रिंस जी अगर आपका एग्जाम अच्छा गया है तो। तो आपका आंसर कितना गया, 76,000। किसी को किसी प्रकार का कोई डाउट है? I hope नहीं होगा। तो इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में देखने को मिलता है तो मुझे पक्का भरोसा है आप पर कि अब आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन को उड़ा दोगे। उड़ाओगे कैसे, जैसे मैंने आपको समझाया है, एक्स वाई के चक्कर में मत पड़ना। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए साहब एक और क्वेश्चन करते हैं। ये लो साहब एक और बढ़िया क्वेश्चन। ये तो क्वेश्चन बहुत लल्लन टॉप क्वेश्चन है, एकदम लल्लन टॉप, मतलब लल्लन टॉप स्क्वायर क्वेश्चन है ये तो। Prince ji mission Gyan app download कर लीजिए। लोकेश मीना जी बोल रहे हैं प्रिंस जी को कि भैया आप क्या डाउनलोड कर लो, मिशन ज्ञान ऐप डाउनलोड कर लो। क्यों कर लो? क्योंकि आपकी हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है मिशन ज्ञान ऐप। रीजन 1 से लेकर 12 एकेडमिक, ठीक है, एकेडमिक के बाद आपको कंपटीशन की करनी है, कंपटीशन मिल जाएगा। सर मैं कर रहा हूँ बिल्कुल। सर इसके पहले का पार्ट कैसे निकालें, इसके पहले का पार्ट कैसे निकालें, कौन सा वाला भूमिका जी, कौन से वाले पार्ट की बात कर रहे हैं आप, क्वेश्चन की बात कर रहे हैं या आप बात कर रहे हैं रेशो का पहला पार्ट कैसे निकालें? देखो अगर आप फर्स्ट टाइम भूमिका जी इस क्लास में आए हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले के मैंने आपको परसेंटेज पढ़ाई है उसको पूरा पढ़ीजिए, उसके बाद मैंने आपके 6 क्लासेस ऑलरेडी रेशो की हो चुकी हैं, उन क्लासेस को लीजिए जिसमें फर्स्ट क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां मैंने आपको बेसिक्स बताए थे, तो उनको सीखिए, उसके बाद आपको आज वाली क्लास समझ में आएगी, है ना। हमें मैथ्स को ऐसा नहीं पढ़ना कि भैया हिस्ट्री की तरह कि अकबर आया था इस टाइम तो आप उसको चाहे अकबर से पढ़ो। मनोज बिस्सू 110 केजी, भूमिका सेन रेशो। रेशो पढ़ने के लिए मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है, पहले के 6 लेक्चर्स देखने हैं भूमिका जी, और उसके बाद आपको सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी, किसी प्रकार का कोई डाउट आपके मन में नहीं रहेगा। आज शायद कम समझ में आएगा आपके रीजन, क्योंकि अपन ने पिछली क्लास नहीं देखी। मैथ्स कनेक्टिंग सब्जेक्ट होता है तो आपको कनेक्ट रहना पड़ेगा। ये जो पहला को जो लेक्चर होता है किसी भी टॉपिक का वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो आपका बेस होता है। अगर वो समझ में आ गया then आपके बाद उसके बाद का पूरा टॉपिक स्मूथली समझ में आता है, ठीक है। तो आप पहले के 6 वीडियोस जरूर देखें रेशो के, और अगर आपने परसेंटेज भी नहीं पढ़ा है तो उस परसेंटेज को भी पहले पढ़ के आइए, ठीक है। चलिए साहब क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब इससे बेहतरीन क्वेश्चन नहीं बना है। क्वेश्चन देखो बोल रहा है आपसे, किसी मिल में मूंगफली के वजन के 25% के बराबर तेल निकाला जाता है, तेल निकालते हैं यानी उसके वेट के 20% के अकॉर्डिंग। मान लो अगर आपकी मूंगफली 100 किलो की है तो 20 किलो का तेल निकलेगा, ये आपसे कहना चाह रहा है। निष्कर्षण के बाद जो पदार्थ बचता है, जब जब तेल निकालते हैं तो कुछ खराब प्रोडक्ट बचता है, उसको उसने क्या किया, चारे के रूप में 12.5 केजी के रूप में बेचा, ठीक है, 12.5 पर केजी के हिसाब से जो उसके पदार्थ निकल रहा है, बाकी का जो मटेरियल निकल रहा है उसको उसने बेच दिया, उसको 12.5 रुपीज पर केजी के हिसाब से मिल रहे हैं। फिर आपको बोल रखा है मूंगफली 20 रुपीज पर केजी के हिसाब से खरीदी गई, यानी जब वो मूंगफली परचेस करने गया तो 20 रुपीज पर केजी के हिसाब से खरीदा उसने। फिर आपको बोला कि तेल प्रोसेसिंग की कीमत पांच रुपए पर केजी, यानी आपको अगर तेल निकालना है कि उन मूंगफली का तो एक किलो पर पांच रुपए लगते हैं। आपको बोल रखा है तेल को किस मूल्य पर बेचा जाए कि टोटल पर 20% का प्रॉफिट हो। सर मिशन ज्ञान में ऑनलाइन क्लास है, आपको सारी रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी प्रिंस जी, सारी रिकॉर्डिंग मिलेगी आपको, है ना। ऑनलाइन क्लासेस में वन से लेकर ट्वेल्थ तक जो भी आप क्लास में नाइन्थ में टेंथ में आपको हर एक चैप्टर वाइज सारी रिकॉर्डिंग मिल जाएंगी। वहां पे आप क्लासेस लो, मिशन ज्ञान ऐप डाउनलोड करो, फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की मिल जाएंगी। तो ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करो, जिसका भी आंसर आएगा उसको डेयरी मिल्क जरूर मिलेगी, दस रुपए वाली मिलेगी आज। आ, मनोज जी का आंसर आया 110 केजी, देखते हैं साहब सही है गलत। बाकी लोग भी कमेंट करके बताइए कि आंसर क्या आएगा इस क्वेश्चन का। लोकेश जी, नवीन जी, भूमिका जी, प्रिंस, भास्कर जी, अजय, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। मिशन ज्ञान में ऑनलाइन क्लास लेट है, ये समझ नहीं आया मेरे को। चलिए साहब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट से, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, लल्लन टॉप क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन से बेहतरीन क्वेश्चन शायद नहीं बनाए, बहुत ही बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। बताइए साहब क्या आंसर आएगा, जल्दी से कमेंट। भूमिका सेन जी का आंसर आया वन वन टेन के जी, देखते हैं साहब सही है गलत। बाकी लोग भी कमेंट कीजिए, लोकेश जी, प्रिंस, नवीन, मनोज जी का आंसर आ चुका है। बाकी लोग कमेंट करके बताइए क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। लोकेश, भास्कर जी फटाफट से कमेंट करके बताओ। बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। और इसका जब मैं आपको तरीका बताऊंगा ना, अप्रोच इस क्वेश्चन को करने की, तो आपके, आपको लगेगा भैया इतना अच्छा क्वेश्चन ऐसे भी सॉल्व हो सकता है क्या, मतलब नो एक्स नो वाई, जिंदगी में खुश रहना है। सर मैं, सर माँ टिक्कू मारा, तुक्का मारा, सर मैं तुक्का मार रहा हूँ, टिक्का नहीं मारना है अपने को, तुक्का नहीं मारना है, है ना, तुक्का बिल्कुल मत मारो। नवीन कुमार जी का वन वन टेन, सबका आंसर वन वन जीरो आ रहा है, देखते हैं सही है गलत है। सभी लोग तुक्का नहीं मारना है, प्रिंस जी बिल्कुल तुक्का नहीं मारना है। आज अगर आपको तुक्का मारने की आदत लग गई तभी तो आप छोटी क्लास में हो, जब आप बड़ी क्लासेस में जाओगे, कभी भी कंपटीशन एग्जाम दोगे, तब भाई साहब बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपके साथ, क्योंकि माइनस मार्किंग भी साथ में साथ चलती रहती है। लोकेश जी आंसर दो फटाफट से, आपके आंसर का इंतजार है। भास्कर जी आंसर दो, पी एस बनवावत जल्दी से आंसर दो, क्या आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन का। बढ़िया क्वेश्चन है, एकदम लल्लन टॉप क्वेश्चन है, बताइए क्या आंसर आएगा जल्दी से।
देखो चलो अब इस क्वेश्चन को वापस एक बार पढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को सोल्व। शोएब जी का आंसर आ रहा है 110, देखते हैं साहब सही है गलत है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं सबसे पहले, क्वेश्चन की एक एक लाइन पढ़ना, भावनाएं समझना, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हमें डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने के ऊपर नहीं जाना। शोएब जी का आंसर आया 100। चलो साहब देखते हैं। किसी मिल में मूंगफली के तेल, मूंगफली का जो तेल निकलता है उसके 20% के बराबर, अरे भाई इधर आ जा, उधर मत जा, है मूंगफली के वजन, मैंने माना भाई साहब मूंगफली है सर बी, आ, बी या ए। शोएब जी के तीन आंसर आ रहे हैं, 110, 100 और बी। एक आंसर दो शोएब जी, 100, 110 या बी, बताओ। 20% के हिसाब से तेल निकलता है। देखो 20% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है ना प्यारे बालक बालिकाओं, वो होती है 1/5। कितनी होती है? 1/5। ये आपको मैंने परसेंटेज में बताया था, ठीक है, यानी 1/5। कहने का मतलब यह है कि जो सर मैं ऐप पार्ट वन देखूंगा, बिल्कुल बिल्कुल आप पार्ट वन देखो आराम से, और सारी चीजें आप पार्ट वन नहीं, रेशो की आपको पूरा टॉपिक पढ़ना पड़ेगा तब आपके समझ में आएगा। तो टोटल मूंगफली कितनी है? 5 किलो है अपने पास, ठीक है, और एक उसमें से क्या निकल रहा है? तेल निकल रहा है, यानी जो 4 किलो मूंगफली है ना, ये आपका क्या है? वेस्ट है। ये 4 किलो क्या है आपका? वेस्ट है। ध्यान से देखना, पैटर्न को समझना एक बार। 20% की वैल्यू 1/5 मैंने ले लिया भाई साहब, मेरे पास 5 किलो मूंगफली थी, एक उसमें से तेल निकला है, एक मूंगफली का तेल निकला है, और 4 क्या है आपके चारे के रूप में चली गई। अब आपको बोल रखा है निष्कर्षण के दौरान 12.5 रुपए पर केजी के हिसाब से जो आपका चारा निकल रहा है उसको बेच रहा है। तो 4 किलो चारा निकला तो कितने रुपए मिल गए इसको? 4 इंटू बारह पॉइंट पांच, यानी कितने रुपए मिल गए? 50 रुपए इसको यहां से मिल गए, ठीक है। यहां तक कोई डाउट किसी को? कोई भी डाउट किसी को? आप बोलोगे सर कोई डाउट नहीं है। अब आगे देखते हैं। मूंगफली 20 रुपए पर केजी के हिसाब से खरीदी गई। देखो 5 रुपए की मूंगफली, 5 किलो मूंगफली थी और 1 किलो कितने की? 20 रुपए की, यानी कितने रुपए हो गए भाई साहब? 100 रुपए की खरीदी है, ठीक है। आप बोलोगे सर एकदम ठीक बात है। और तेल प्रोसेसिंग यानी जो तेल निकालने की जो प्रोसेस है उसकी जो कीमत है 5 रुपए पर केजी है, यानी 1 केजी पर 5 रुपए, तो 5 केजी पर कितने आप बोलोगे सर 25 रुपए, यानी उसका जो टोटल कॉस्ट प्राइस सीपी आ रहा है वो कितना आ रहा है? 125 रुपीज आ रहा है। यहां तक कोई डाउट किसी को? देखो 1 किलो मूंगफली 20 रुपए की, तो 5 किलो कितने की? 100 रुपए की। साथ में जो प्रोसेसिंग है, तेल निकालने की जो प्रोसेसिंग है वो 5 रुपीज पर केजी है, तो यानी एक रुपए पर, एक किलो पर 5 रुपए लग रहे हैं, तो 5 किलो पर कितने लगेंगे? 25 रुपीज लगेंगे, ठीक है। ये उसकी टोटल क्या आ गई भाई साहब? कॉस्टिंग आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गया, क्रय मूल्य आ गया। अब आपको बोल रखा है कि भैया 20% का प्रॉफिट चाहिए उसको। अब उसने खर्च कितने कर दिए, उसका सीपी 125 आया, 20% का प्रॉफिट यानी 1/5, इसको एक्स्ट्रा प्रॉफिट लेना पड़ेगा यहाँ से, यानी कितना होगा? आप बोलोगे सर इधर आ गया 25 रुपए, यानी उसने खरीदा कितने में था? आप बोलोगे सर 125 रुपए में, उसको बेचना कितने में? आप बोलोगे सर 150 रुपए में, क्योंकि 125 रुपए में तो उसका कॉस्ट प्राइस है और 25 रुपए का वो प्रॉफिट चाह रहा है, तो उसको कितने में बेचना है? 150 रुपए में बेचना है, ठीक है। अब आपको बोला गया कि केल तेल को कितने रुपए में बेचा जाए। देखो उसको टोटल कितने रुपए कमाने हैं? 150 रुपए। कितने रुपए कमा चुका? चारे से 50 रुपए वो कमा चुका है। कितने रुपए का डिफरेंस आ रहा है? 100 रुपए का। अब इस 100 रुपए का डिफरेंस को हमें फिल करना है। अब ये कौन फिल करेगा? तेल फिल करेगा। तेल कितना निकल रहा है? 1 किलो तेल निकल रहा है। तो आपको पूछ रहा है तेल की कीमत, तो तेल की कीमत ना कितनी आ गई? 100 रुपए पर केजी। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत ही जानदार क्वेश्चन था, जानदार क्वेश्चन था। वापस से समझाऊं एक बार, एक बार वापस से देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है अपने को। देखो 20% की फ्रैक्शन वैल्यू 1/5, ठीक है। तो मैंने मान लिया भैया 5 किलो मूंगफली मैंने खरीदी। 5 किलो की मूंगफली जब मैंने, सर आप कल क्लास कब लोगे? इसी टाइम क्लास होगी आपकी 2 से 3, डेली क्लासेस यही होता है टाइमिंग। बिल्कुल दोबारा बताते हैं भूमिका जी, वापस से देखना। <clears throat> देखो एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया था, वापस से देखते हैं अपन इस क्वेश्चन को। सबसे पहले 20% की वैल्यू 1/5 है ना, यानी आप ये समझो नीचे वाली वैल्यू मैंने टोटल वैल्यू मान ली। गोस्वामी भास्कर जी का आंसर है 100 रुपीज। मैंने टोटल वाली वैल्यू मान ली भैया, मैंने कितने किलो मूंगफली खरीदी? 5 किलो मूंगफली खरीदी, ठीक है। और एक, एक किलो मूंगफली कितने की पड़ रही है? 20 रुपए की। तो 5 किलो कितने की पड़ गई? फाइव, फाइव इंटू बीस यानी 100 रुपए की। ये कॉस्ट प्राइस अभी तक है, लेकिन साथ में क्या है कि जो तेल का प्रोसेसिंग हो रही है वो 5 रुपीज पर केजी, यानी एक केजी पर 5 रुपए लगते हैं। तो 5 किलो पर कितने रुपए लग जाएंगे? 25। यानी जो उसकी टोटल जो कॉस्ट प्राइस आ रही है वो कितनी आ रही है? 125। 100 और 25 कितनी? 125। क्लियर है? यहां तक कोई दिक्कत नहीं? बताओ यहां तक कोई दिक्कत है क्या किसी को? मतलब उसकी टोटल कॉस्ट प्राइस आ गई 125 रुपीज आ गई। मुझे नहीं लगता कि यहां तक किसी को किसी प्रकार का कोई डाउट होगा। अब इसके बारे में बात करते हैं। वो टोटल पर 20% का प्रॉफिट चाहता है, मतलब उसने कॉस्ट प्राइस लगाया 125 रुपीज, ओवरऑल उसके पास चाहता है कि भैया मुझे 25% का, 20% का प्रॉफिट हो। 20% का मतलब 1/5 होता है, यानी 125 पर 1/5 का प्रॉफिट, यानी 25 रुपए का प्रॉफिट वो कमाना चाहता है। यानी उसने खरीदा कितने में? 125 में। अगर मुझे कोई चीज 125 की पड़ रही है और मैं उस पर 25 रुपीज प्रॉफिट कमाना चाहता हूं तो मैं उसको सेल आउट यानी उसका सीपी कितना होगा? आप बोलोगे सर 125 कॉस्ट प्राइस, 25 रुपीज प्रॉफिट, यानी मुझे उसको 150 रुपए में 150 रुपए के अंदर बेचना पड़ेगा। तो मेरा जो कॉस्ट प्राइस आया वो कितना है? 150 रुपीज। सेलिंग प्राइस कितना आया? 150 रुपीज। क्लियर यहां तक? अब बाकी की बात करते हैं। देखो 5 किलो आपकी मूंगफली थी, 1 किलो का तेल निकला है, बाकी का 4 किलो जो बचा है वो क्या हो गया आपका? चारा हो गया, चारा के रूप में वेस्ट हो गया। और उसकी जो वैल्यू है वो कितने रुपए किलो के हिसाब से बच रहा है? 12.5, यानी 1 किलो के मुझे 12.5 रुपए मिल रहे हैं। तो 4 किलो कितने मिल गए? 50 रुपए मिल गए। यानी अभी तक मैंने 50 रुपए कमा लिए, मुझे 150 रुपए कमाने हैं, तो मुझे जो तेल है वो कितने में बेचना पड़ेगा? आप बोलोगे सर 100 रुपए में बेचना पड़ेगा। और एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई? 100 रुपए पर केजी। आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही ज्यादा बढ़िया क्वेश्चन था ये, बहुत ही ज्यादा बढ़िया क्वेश्चन था ये। अब क्लियर हो गया क्या सभी के? थम्स अप कर दो एक बार जल्दी से, <clears throat> जल्दी से थम्स अप करो प्यारे बालक बालिकाओं फटाफट से।
अब सभी के क्लियर है क्या, बताइए साहब, किसी को कोई डाउट है अब इस क्वेश्चन में? भूमिका सेन ओके, बाकी लोग भी कमेंट कर दो। मतलब क्वेश्चन को करने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन हमें बेस्ट अप्रोच देखना है कि भैया इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। इसको आप एक्स वाई मान के भी सॉल्व कर सकते थे, लेकिन मैं बार बार बोलता हूं जिंदगी के अंदर खुश रहना है और मैथ्स को अगर आपको जल्दी सॉल्व करना है तो एक काम करो, अपनी जिंदगी से और मैथ्स से एक्स को क्या करो, डिलीट कर दो, उसको भूल जाओ, तभी अपन को मैथ्स से और जिंदगी में खुश रह पाएंगे। क्लियर है? चलो सभी के थम्स अप आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अब। चलो साहब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, ये आपके रुपए पैसे वाले क्वेश्चन आ गए। तबीयत थोड़ी सी सही नहीं है, इस वजह से आवाज थोड़ी आपको हो सकता है ऐसा लगे कि कम आ रही है, लेकिन वो रीजन है कि तबीयत सही नहीं है अपनी आज, है ना, इसी वजह से अपन आ भी नहीं पाए थे अभी। चलो साहब क्वेश्चन देखते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिले होंगे, भरपूर मिले होंगे। जो भी एग्जाम देने जाओगे राजस्थान में तो ऐसा क्वेश्चन आना ही आना है। राजस्थान का कोई भी एग्जाम ले लो, पटवारी, पुलिस, चाहे जो मर्जी पड़े ले लो, एलडीसी ले लो, इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। इस पैटर्न पर क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं अपन सारे सॉल्व करेंगे। पहला पैटर्न जो बनता है रुपए पैसों पर, वो बनता है भैया एक व्यक्ति के पास एक रुपए, पांच रुपए, दस रुपए के नोट के रूप में छह सौ चालीस रुपए हैं। प्रत्येक तरह के नोटों की संख्या समान है। तो आपसे पूछ रहा है भैया बताओ कुल नोटों की संख्या क्या होगी। देखो साहब बहुत आसान सा क्वेश्चन, ये आपका एक रुपया है, ये आपका पांच रुपए है और ये आपके दस रुपए है, ठीक है। इनकी संख्या समान है, इसकी संख्या मैंने एक्स मान ली, इसकी भी एक्स मान ली और इसकी भी एक्स समान है, इसलिए मैंने क्या माना है, एक्स माना है, ठीक है। अब एक रुपए का नोट है मेरे पास, एक रुपए का नोट है और वो कितने हैं, एक्स है, तो टोटल कितने रुपए हो गए? आप बोलोगे सर एक्स रुपए हो गए, ठीक है। सेम चीज लोकेश मीना वन ट्वेंटी, बहुत ही बढ़िया। पांच रुपए के नोट हैं और मेरे पास पांच रुपए के नोट हैं, कितने नोट हैं, एक्स नोट है। मैं बोलूं भैया आपसे कि भैया मेरे पास दस रुपए के दस नोट है, बताओ टोटल रुपए कितने हुए। आप ये तो ऐसे ही तो करोगे कि कितने किसका नोट है और कितने हैं, वही हमारा क्या होगा, टोटल रुपीस की संख्या हो जाएगी। तो मैंने वही किया, एक रुपए का नोट है, कितना है, एक्स है, तो टोटल कितने रुपीस हो गए, सबके आंसर आ रहे हैं एक सौ बीस, बहुत ही बढ़िया। पांच रुपए का नोट है, कितने, एक्स है, कितने रुपए हो गए, आप बोलोगे सर फाइव एक्स रुपए हो गए, ठीक है। सेम चीज दस रुपए का नोट है, कितने नोट है, एक्स है, यानी कितने हो गए, आप बोलोगे सर दस एक्स हो गए। अब यहाँ पे टोटल नोटों की संख्या आ गई, देखो कितनी आ गई हमारे पास, टोटल कितने रुपए आ गए, एक्स, पांच एक्स और दस एक्स, यानी सोलह एक्स। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है, आप बोलोगे सर छह सौ चालीस, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलो सर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर चालीस। तो अब क्वेश्चन ने क्या पूछा, कुल नोटों की संख्या ज्ञात करो। कुल नोटों की संख्या पूछ रहे हैं, तो देखो चालीस ये होंगे, चालीस ये होंगे, चालीस ये होंगे, यानी कितने हो गए एक सौ बीस is the right answer. सभी का आंसर एकदम सही है।
मनोज जी का सही है, लोकेश जी का सही है, भास्कर जी का सही है, नवीन जी का सही है, सभी के आंसर सही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज्यादा बढ़िया, आप सभी के सबके सब आंसर सही हैं। लेकिन पैटर्न समझे या नहीं समझे वो बताओ। हमें आंसर पे नहीं जाना, हमें तो पैटर्न फॉलो करना है बस। पैटर्न समझ में आ गया तो सारा खेल आसान है, पैटर्न समझ में नहीं आया तो भाई साहब बड़ी मुश्किल होने वाली है। क्लियर है आया ना? चलो साहब आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये टाइप क्लियर हो गया ना? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, इसको भी उड़ा देना प्यारे बालक बालिकाओं जल्दी से। क्वेश्चन ने आपको बोला कि भैया एक बैग में बराबर संख्या में एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। क्या सर एम डी एल ये समझ में नहीं आया लोकेश जी, वापस से बताइए। भूमिका सेन सौ कैसे आया? सौ कैसे आया? सौ तो आया ही नहीं, वन ट्वेंटी आया है। भूमिका सेन जी सौ तो आया ही नहीं, वन ट्वेंटी आया है आंसर तो। देखो वापस से समझ लेना, मेरे पास एक रुपए का एक नोट है तो मेरे पास कितने रुपए होंगे टोटल मिला के? एक रुपए ही होगा। मैं बोलूं मेरे पास एक रुपए के पांच नोट हैं, बताओ कितने रुपए हुए मेरे पास? आप बोलोगे सर पांच रुपए हुए। मैं बोलूंगा भैया एक रुपए के दस नोट है मेरे पास, बताओ कितने रुपए हुए? आप क्या बोलोगे सर दस रुपए। अब मैं बोलूं एक रुपए का एक्स नोट है तो कितने रुपए हो गए? आप बोलोगे सर एक्स रुपए हो गए। तो वही तो मैंने किया, एक रुपए का एक्स नोट है तो एक्स रुपए हो गए, पांच रुपए के एक्स नोट है तो पांच एक्स रुपए हो गए, दस रुपए के एक्स नोट है तो दस एक्स रुपए हो गए। ऑप्शन के ऊपर अच्छा ये वाला, ये तो मैं आपको बता रहा था कि आपको अगर आपके पास दस रुपए के दस नोट है तो कितने रुपए होंगे? सौ रुपए होंगे। तो मैं करके बता रहा था कि भैया क्यों होता है ऐसा कि अगर आपके पास दस रुपए के दस नोट हैं तो आपके पास टोटल कितने रुपए होंगे? सौ रुपए होंगे। तो मैंने आपको ये करके बताया कि एक्स रुपए के मेरे पास पांच नोट, पांच रुपए के एक्स नोट है तो कितने रुपए होंगे? पांच एक्स नोट होंगे। तो ये आपको मैंने करके बताया कि भैया ऐसे होता है, ये आपको मैं समझाने के लिए बताया था। क्लियर है? तो एक दस रुपए के एक्स नोट है, कितने रुपए हो गए? दस एक्स हो गए। अब मेरे पास मेरे अकॉर्डिंग कितने रुपए हो गए, सबको जोड़ा मैंने सिक्सटीन एक्स, और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? छह सौ चालीस। तो आपका वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई? फोर्टी आ गई। लेकिन क्वेश्चन ने आपसे पूछा कि कुल नोटों की संख्या, यहाँ ध्यान रखना कुल नोट है, टोटल नोट्स पूछ रहा है आपसे, तो चालीस ये, चालीस ये, चालीस ये, यानी कितने हो गए? एक सौ बीस। क्लियर है भूमिका जी? क्लियर हो गया ना? हंड्रेड कैसे आया वो मैंने आपको समझाया था कि दस रुपए के अगर दस नोट हैं तो टोटल नोट्स के टोटल रुपए कितने हो जाएंगे मेरे पास? सौ रुपए हो जाएंगे। ठीक है, चलो साहब इस क्वेश्चन पर आओ। अब एक बैग में बराबर संख्या में, बराबर संख्या मतलब, बराबर संख्या मतलब जितने रुपए का एक रुपए का नोट है उतने ही रुपए, उतने ही आपके पास पचास पैसे के सिक्के हैं, उतने ही पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। यदि सिक्कों का कुल मूल्य पैंतीस रुपए हो तो आपसे पूछ रहा है प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं। लोकेश मीना सर, जिनेन्द्र सोनी जी सर को प्लीज, अरे बिल्कुल आप तक ना, आपने बोल दिया और उन तक पहुंच गई, क्या पता वो वीडियो देख भी रहे हो लाइव, तो आप तक पहुंच भी जाएंगे वो अभी, है ना। और।
आप घबराइए मत। चलो <clears throat> क्वेश्चन ने आपको बोला कि भैया एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे, ध्यान रखना आप। नवीन कुमार जी का आंसर आया बीस। अब क्वेश्चन ने पूछा प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन में पूछा था कि कुल सिक्के कितने थे, इस क्वेश्चन में पूछ रहा है प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं, दोनों में डिफरेंस है। गोस्वामी जी ट्वेंटी। अब देखो कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए, यहाँ पे रुपए, यहाँ पे पैसे, यहाँ पैसे, सभी को पैसे में कन्वर्ट कर लो, सभी को क्या करो, पैसे में कन्वर्ट कर लो। अगर मैं एक रुपए को लिखना चाहूं, ये पचास पैसे हो गए और ये क्या हो गए आपके पच्चीस पैसे हो गए, ठीक है, ये पच्चीस पैसे हो गए, ये एक रुपया हो गया। एक रुपए को अगर मैं पैसे में कन्वर्ट करना चाहूं, पैसे में कन्वर्ट करना चाहूं तो एक रुपए में कितने पैसे, हंड्रेड पैसे। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, हंड्रेड पैसे, ठीक है। इसको क्या लिख सकता हूं, पचास पैसे, और इसको क्या लिख सकता हूं, पच्चीस पैसे। सभी को पैसे में कन्वर्ट कर लो, बहुत ईजी हो जाएगा। यदि सिक्कों का बराबर संख्या में, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, बताओ टोटल कितने रुपए हो गए। आप बोलोगे सर सौ पैसे के एक्स नोट है, एक्स सिक्के हैं, तो कितने हो गए? आप बोलोगे सर टोटल रुपए सौ एक्स हो गए। पचास पैसे के एक्स सिक्के यानी पचास एक्स हो गए, पच्चीस पैसे के एक्स सिक्के यानी पच्चीस एक्स हो गए। अब टोटल की अगर बात करूं, टोटल कितना आ गया? आप बोलोगे सर one seventy five x आ गया। ये अपन ने कन्वर्ट कर लिया था किसमें, ये अपन ने कन्वर्ट कर लिया था किसमें, रुपयों को पैसे में। मैंने आपको फर्स्ट डे बताया था आपकी यूनिट सेम होनी चाहिए। अगर आपके यहाँ पैसे चल रहे हैं तो यहाँ भी क्या चलेंगे, पैसे चलेंगे। पैंतीस रुपए को अगर मैं पैसे में चेंज करूंगा तो पैंतीस सौ पैसे हो जाएंगे क्या नहीं? आप बोलोगे सर एकदम सही बात है। वन सेवेंटी फाइव से कितनी बार, ट्वेंटी टाइम्स गया, यानी अब भूमिका जी का आंसर आया ट्वेंटी, बहुत ही बढ़िया। लोकेश मीना जी का ट्वेंटी, गोस्वामी जी ट्वेंटी, नवीन जी ट्वेंटी, चलो बहुत ही बढ़िया, सभी के आंसर सही है। आपसे पूछा प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं, तो प्रत्येक तरह के कितने सिक्के हैं, एक्स, और उसी की वैल्यू कितनी आई ट्वेंटी, और यही हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही बढ़िया, सभी का आंसर एकदम सही है, करेक्ट है। चलो साहब, I hope कि आपको समझ में आ गया। होप क्या, मुझे लग रहा है सबके आंसर सही आ रहे हैं, मतलब सही कर रहे हो सारे सारे। सही कब करेंगे, जब समझ में आएगा। लो साहब एक और क्वेश्चन चिपका दो, उड़ा दो इस क्वेश्चन को जल्दी से। क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने आपको बोला एक बैग में एक सौ अस्सी रुपए हैं, एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे सिक्के के रूप में, एक सौ अस्सी रुपए जो है वो एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में, जिनका अनुपात two ratio three ratio four है, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। बताओ साहब क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से जल्दी जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा प्यारे बालक बालिकाओं। अरे बिल्कुल आपके भगवान तक आपका प्रणाम पहुंचा दिया जाएगा लोकेश मीना जी, आपने एक बार बोल दिया बस खत्म। अपन मैथ वाले ज्यादा कैलकुलेशन तो करते नहीं, इतना टाइम ही नहीं अपने पास, तो एक बार बोला आप तक प्रणाम पहुंच जाएगा उन तक, ठीक है।
हंड्रेड। चलो साहब देखते हैं। डी, प्रिंस जी का आंसर आया डी, मनोज जी का आंसर आया हंड्रेड। देखो साहब एक बैग में अस्सी रुपए। देखो मैंने क्या बोला, आपके पास कभी भी रुपए पैसे अलग अलग आ जाए, सबको पैसे में कन्वर्ट कर दो। तो एक रुपए को मैं लिख सकता हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं सौ पैसे, ठीक है, सौ पैसे, पचास पैसे और ये है पच्चीस पैसे। अब मैंने डायरेक्ट चेंज कर लिया, ठीक है। जिनका अनुपात ये दो अनुपात में है, ये तीन में है और ये चार में है। अब देखो क्वेश्चन चेंज हो गया यहाँ से। अब ये क्वेश्चन का दूसरा टाइप आ रहा है। प्रिंस जी का आंसर आया एक सौ पचास, नवीन जी का आंसर आया वन ट्वेंटी। अब देखो क्वेश्चन आपका चेंज हो गया, नया पैटर्न आ गया इसी के अंदर। अब सौ पैसे के मेरे पास कितने रुपए हैं, दो सिक्के हैं, तो मेरे पास कितने रुपए हो जाएंगे? आप बोलोगे सर दो सौ हो जाएंगे, हाँ या ना, ठीक है बात है। भास्कर जी का है वन ट्वेंटी। देखो सौ पैसे के मेरे पास कितने सिक्के हैं, दो सिक्के हैं, तो मेरे पास कितने रुपए हो जाएंगे, दो सौ पैसे हो जाएंगे। सेम चीज पचास पैसे के तीन सिक्के हैं, कितने रुपए हो जाएंगे, आप बोलोगे सर वन फिफ्टी। सेम चीज पच्चीस पैसे के चार सिक्के हैं, यानी कितने रुपए हो गए, सौ पैसे हो गए, हाँ या ना, वन ट्वेंटी। भूमिका सेन जी बहुत ही बढ़िया। सौ रुपए के सौ पैसे के दो सिक्के यानी दो सौ पैसे हो गए। पच्चीस पचास पैसे के तीन सिक्के यानी एक सौ पचास पैसे हो गए। पच्चीस पैसे के चार सिक्के यानी सौ पैसे हो गए। अब मैं इन सबको टोटल करता हूं, कितना हो गया, देखो दो तीन सौ, ये हो गया आपके साढ़े चार सौ पैसे, ठीक है। हमने पूरी कैलकुलेशन पैसों पर करी, दो सौ डेढ़ सौ सौ, ठीक है। हमने पूरी, बिल्कुल सही है, दो सौ डेढ़ सौ सौ, हमने पूरी कैलकुलेशन पैसों पर करी। तो हमें क्या करना है, इस एक सौ अस्सी रुपए को भी क्या करना पड़ेगा, इस एक सौ अस्सी रुपए को भी पैसों में चेंज करना पड़ेगा। कर दो साहब, देखो एक जीरो से एक जीरो कट गई यहाँ पे, और इधर कितनी बार जाएगा, पैंतालीस से कितनी बार जाएगा, आप बोलोगे सर पैंतालीस से चालीस बार गया, ठीक है। पैंतालीस इंटू फोर यानी वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टी। क्वेश्चन ने पूछा पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी थी, तीन यूनिट, और वन यूनिट की वैल्यू कितनी आई, फोर्टी, तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी इंटू थ्री कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी, और ये हमारा आंसर है। क्लियर है? अगर आपसे पूछ लेता कि भैया बताओ पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आई, तो आप क्या करते, फोर्टी इंटू फोर कर देते तो कितना आंसर आ जाता, वन सिक्सटी आ जाता। अगर आपसे पूछता सौ पैसों की संख्या कितनी आई, तो आप क्या करते, फोर्टी इंटू टू कर देते, कितना आंसर आ जाता, एट्टी आंसर आ जाता। क्लियर है क्या कहानी, हाँ या ना, बताओ साहब, समझ पा रहे हैं सारे बालक बालिकाएं? तो आज बताइए आज का सेशन आपको कैसा लगा, बताइए साहब, आज मजा आया कि नहीं आया? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन किया मनोज जी, फोर्टी इंटू थ्री वन ट्वेंटी, एकदम बढ़िया, सभी का एकदम बढ़िया है। तो आज अपन ने क्या खत्म कर दिया, रेशो खत्म किया, अभी अपन प्रोपोर्शन कल खत्म करेंगे, ठीक है। ज्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, एक दिन में खत्म हो जाएगा अगर आप और हम मिले रहेंगे और जल्दी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ज्यादा कोई खास उसमें मगजमारी है नहीं। क्लियर है? बताइए साहब आज का सेशन कैसा लगा आप सभी को? I hope एकदम मजा आया होगा। लेकिन मैं फिर बोल रहा हूं आपको कंटिन्यूटी बरकरार रखनी है अगर मैथ्स को सीखना है। कैसे बरकरार रखोगे? दो से तीन डेली आना है, मैथ्स पढ़नी है बस आराम से, ठीक है साहब। तो फिर मिलेंगे एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।